नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का टुद्पोइंट चैनल में स्वागत है दोस्तों आज के इस क्लास में UPSC पेट एक्जाम के लिए सामाने जागरुकता से सम्मंदित टॉप 50 अति महत्यपूल प्रस्णों को सौल करेंगे देखे दोस्तों पेट एक्जाम में सामाने जागरुकता से प्रस्ण पूछा जाता है इसलिए आप लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए तो चलिए सुरू करते हैं पहला प्रस्ण आपके सामने है उत्तरी धुरूप पर पहुशने वाला प्रथम भारती कौन था आप्शन है नील परमजीत अरुण नायर अजीत बजाज संजय थापर देखे दोस्तों उत्तरी धुरूप पर पहुशने वाला प्रथम भारती अजीत बजाज थे इसलिए तीसरा आपसन राइट है अजीत बजाज दोस्तो एक भारती खोज करता और एडवेंचर है और या उत्री दुरूप पर इसकी करने वाले पहले भारती है इसकी का मतलब क्या होता है इसकी का मतलब दोस्तो पाउं के नीचे लकड़ी या प्लास्टिक के तखते को बा जम्मु कस्मिर राज के लिए सम्मिधान में विभिन अपवादों और संसोधन की अनुमती देता है आपसन है अनुछे 304 वंडी दूसरा है अनुछे 340 वंडी तीसरा है अनुछे 370 वंडी चौथा है अनुछे 314 वंडी तो देखिए दोस्तो यहाँ पर आपका राइट जम्मु कस्मिर राज के लिए सम्मिधान में विभिन अपवादों और संसोधन की अनुमती देता है वर्तमान में दोस्तो अनुछे 370 के सभी खंड को समाप्त कर दिया गया है अब केवल एक खंड लागू रहेगा इसे आप लोग याद रखिएगा खंड एक क्यों लागू रहेगा क्योंकि खंड एक कहता है कि जम्मु कस्मिर भारत का अभिन अंग है इसलिए अनुछे 370 का खंड एक लागू रहेगा बाकी सभी खंड को समाप्त कर दिया गया है इसे आप लोग याद रखिएगा अगला क्रिस्ण है करनाटक में विश्च में सरवाधिक संख्या में ACN हाथी पाए जाते हैं किस Tiger Reserve में नागर होल Tiger Reserve रण थंभो टाइगर रिजर्व खंड ताइगर रिजर्व खंड टाइगर हाथी पाये जाते हैं इसे याद रखिएगा पहला आप्षन राइच है आगे बढ़ते हैं दा गूगल स्टोरी नामक पुस्तक की रसना किस ने की थी आप्षन है फेडरीक फोर्सेथ विक्रम सेथ डेवीड विसे सोभाडे मोस्ट इंपोर्टेंट प्रसन है देखे दोस्तो गूगल स्टोरी डेवीड विसे और मार्क मालसेट की एक पुस्तक है जिसमें यह वर्डन किया गया है कि कम्पनी की अस्थापना कैसे की और यह अधुती क्यों है तो यहाँ पर दोस्तो तीसरा आपसर राइट है डेवीड दा गूगल स्टोरी नामक पुस्तक की रशना डेविड ए विशे ने की थी तीसरा आप्शन राइट है चली आगे बढ़ते हैं सभी प्रस्ण आप लोग ध्यान से देखते हुई चलिए वर्स 2011 की गड़ना के अनुसार भारत का कुल वनावरान छेत्र कितना है आप्शन है 17. इंपोर्टेंट प्रस्ण है देखे दोस्तों वर्स 2011 की गड़ना के अनुसार भारत का कुल वनावरान छेत्र 21.05 प्रस्ण है इसलिए तीसरा आप्शन राइट है इसे याद रखियेगा अगला प्रस्ण है भारत रत्न और पदम स्री पुरस्कार को वर्स आरंभ किया गया किस वर्स में आरंभ किया गया आपको यह बताना है आप्शन है 1964-1958-1968-1954 देखे दोस्तों यहाँ पर आपका राइट है चौथा आप्शन 1954 याद रखियेगा दो जनवरी 1954 को भारत के राश्पत में दो नागरिक पुरस्कारों भारत रत्न जिसे सर्वच नागरिक पुर की थी इसलिए चौथा आप्शन राइट है 1954 चलिए आगे बढ़ते हैं करनाटक के हमपी में स्थित कौन सा मंदिर अस्थापत तिकला का एक उतक्रिष्ट उदारण है आप्शन है मीनाक्षी लिंगराज विठ्थल अचरधाम देखे दोस्तों यहाँ पर आपका राइट करनाटक के हमपी में स्थित विठ्थल मंदिर अस्थापत तिकला का एक उतक्रिष्ट उदारण है यहाँ पर तीसरा आप्शन राइट है देखे दोस्तों हमपी के उत्तर पूर्वी भाग में तुंग भद्रा नदी के तट पर विठ्थल मंदिर इस्थित है और यह पर अप्शन है मिलखन सिंघ ए अर रहमान विठ्वन आथन आनंद सस & तिंदृ कर मोश्ट इंपर्टेंट प्रस्ण है देखे दोस्तों यहाँ पर आपका राइट एसर है तीसरा आप्षन विश्वनाथन आनंद के नाम पर एक लग उग्रह का नाम रखा गया है तीसरा आप्षन आपका राइट है चलिए आगे बढ़ते हैं सार्क की पहली महिला महा सचिव किस देश की हैं आप्षन है भारत माल माल्दिव भूटान सिलंका मोस्ट इंपोर्टिन प्रस्त है देखे दोस्तों सार्क की पहली महिला महा सचिव का नाम फातिमा धियाना सईध है जो की माल्दिव देश की हैं इसलिए दूसरा आप्षन राइट है चर्यागे बढ़ते हैं निम्नलिखित में से किसे तालाबो और कुओं में छोड़ना मच्छोरों के नियंतरण में सहायक होता है और इसलिए दोस्तों तालाबो और कुओं में छोड़ना मच्छोरों के नियंतरण में सहायक होता है और इसलिए दोस्तों तालाबो और कुओं में छोड़ना मच्छोरों के नियंतरण में सहायक होता है राइट है चली आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण है सेना द्वारा प्रसासन तथा न्याय पालिका को अपने नियंत्रण में लेने के बाद काईदे कानून को क्या कहते हैं आपको यह बताना है आप्शन है दोस्तों तक्था पलट या फिर हरताल या मारसला या राजनायति प्रस्ण है देखे दोस्तों यहां पर आपका राइट है तीसरा आप्शन मारसला याद रखिएगा सेना द्वारा प्रसासन तथा न्याय पालिका को अपने नियंत्रण में लेने के बाद लागु काईदे कानून को मारसला कहते हैं तीसरा आप्शन राइट है चली आगे पड़ते हैं अगला प्रस्ण है निम्न लिखित में से कौन किसी लोकतांतरिक देश की सबसे महत्वपूर राजनेतिक संस्था है आप्शन है राज्ट रुपत संसद प्रधान मंत्री मंत्री परिशद मोस्ट इंपोर्टेन प्रस्था है देखे दोस्तों यहां पर आपका राइट इंसर है तीसरा आप्शन प्रधान मंत्री याद रखिएगा भारत जैसे लोकतांतरिक देश में प्रधान मंत्री को सबसे महत्वपूर संस्थान के रूप में संबोधित किया जा सकता है क्योंकि दोस्तों राश्पत जो होता है वह राश्ट का नाम मात्र का अध् प्रधान सभा के चुने हुए सदस्य इंपोर्टेंट प्रशन है देखे दोस्तों राश्पत के चुने हुए सदस्य हिस्सा नहीं लेते हैं इसलिए चौथा आप्शन राइट है बाकि सभी दोस्तों राश्पत के चुनाओं में दोनों सदन के चुने हुए सदस्य हिस्सा लेते हैं विधान सभा के चुने हुए सदस्य हिस्सा लेते हैं और दिल्ली तथा पुदुचेरी विधान सभा के चुने हुए सदस्य हिस्सा लेते हैं यहाँ पर चौथा सुर है चोथा अप्सन सरावती नदी याद रखिएगा जोग जल प्रपात सरावती नदी पर इस्थित है चोथा अप्सन राइट है जोग जल प्रपात का निर्मार दोस्तो करनाटक के सीमोगा जिले में सागर तालूक के निकट सरावती नदी के द्वारा होता है चोथा में से कौन सा परियावरान का अजयव घटक है अप्शन है हरे पौधे गैर हरे पौधे पानी परजीवी मोस्ट इंपोर्टन प्रस्ण है देखे दोस्तों अजयव घटक के अंतरगत जल प्रकास विकिरन तापमान आर्दरता वाई मंडल और मिर्दा ये सभी दोस्तों अजय तीसरा आप्शन राइट है चलिए आगे बढ़ते हैं निम्नलिखित में से कौन रभी फसल नहीं है आप्शन है जो गेहूं मुंगफली सरसो मोस्ट इंपोर्टन प्रस्ण है देखे दोस्तों रभी की फसलों के अंतरगत गेहूं जो सरसो मटर और तिल ये सभी फसले रभ की अंतरगत नहीं आती है यह एक खरी फसल है इसे याद रखिएगा तीसरा आप्शन राइट है आगे बढ़ते हैं टुईडियल सब्द किस खेल से सम्मंधित है आप्शन है टेबल टेनिस लान टेनिस गोल्फ तैराकी देखे दोस्तों टुईडियल सब्द टेबल टेनिस से सम्मंधित है इसलिए पहला आप्शन राइट है चली आगे बढ़ते हैं मधवनी भारत के किस राज की प्रसिध लोक कलाकृती है आप्शन है मध्य प्रदेश जारखंड बिहार उत्तर प्रदेश मोस्ट इंपोर्टेन प्रस्ण है देखे दोस्तों मधवनी ये बिहार आप्शन राज की प्रसिध लोक कलाकृती है तीसरा आप्शन राइट है मोस्ट इंपोर्टेन प्रस्ण है इसे आप लोग याद रखिएगा आगे बढ़ते हैं दा रेड साडी किसके द्वारा लिखी गई है आप्शन है ममता बनर जी जेवियर मोरो मलाला यूसुप जै नील मुखरजी मोस्ट इंपोर्टेन प्रस्ण है देखे दोस्तों यहाँ पर आपका राइट एसर है दूसरा आप्शन जेवियर मोरो याद रखिएगा दा रेड साडी सोनिया गाधी के जीवन का नाटकी रूपांतरण है जिसे इस्पेनिस लेखक जेवियर मोरो द्वार अगर 36-3 सहयोग संग IORA का सदस्य नहीं है ऑप्शन है बंगलादेश, मौरिशस, अफगानिस्तान, भारत मोस्ट इंपोर्टेन प्रस्ण है देखे दोस्तों यहाँ पर आपका राइट एसर है तीसरा आप्शन अफगानिस्तान देखे दोस्तों इंडियन ओसीन रिम एसोस राष्टी संगठन है और इसमें दोस्तों अफगानिस्तान सदस्य नहीं है तीसरा आप्शन राइट है आगे बढ़ते हैं इस्मृती मंधाना एक हैं इस्मृती मंधाना कौन है देखे दोस्तों इस्मृती मंधाना बाएं हाथ की बल्लेवाज और दाएं हाथ की मध्यम ग चौथा आप्सन राइट है बाएं हाथ की बल्लेबाज और दाएं हाथ की गेदबाज हैं चौथा आप्सन राइट है आगे पड़ते हैं पुलितजर पुरुसकार प्राप्त करने वाले पहले भारती कौन थे अप्सन है गोविंद बिहारी लाल, संग मित्रा कलिता, जुल्पालाहिडी, गीता आनन्द most important प्रस्ण है देखे दोस्तो यहाँ पर आपका राइट प्राप्त सर है पहला अप्सन गोविंद बिहारी लाल देखे दोस्तो एक भारती अमेर की पत्रकार और स्वतंत्रकार करता गोविंद बिहारी लाल 1937 में पुलितजर पुरुसकार जितने वाले पहले भारती थे पहला आप्शन राइट है आगे बढ़ते हैं भारत में पेंटिंग के संदर्व में निम्ने में से कौन सा यूम सुम संबंदित है इसलिए पहला सुमेलित है दूसरा है बाग पेंटिंग या दोस्तो मंधि प्रदेश से संबंदित है इसलिए यह भी सुमेलित है तीसरा है फड़ पेंटिंग या राजस्तान से संबंदित है यह भी आपका सुमेलित है चौथा है गुलेर पेंटिंग गुले इंडिया एबिटर वर्ल्ड नामक पुस्तक के लेखक कौन है ऑप्सन है गुर्च वरंदास ससी थरूर रतन टाटा एनर नारायन मूर्ती मोस्ट इंपोर्टेंट प्रस्ण है देखे दोस्तों इबिटर इंडिया एबिटर वर्ल्ड के लेखक एनर नारायन मूर्ती है चौथ ओप्षन राइट है, चली आगे बढ़ते हैं, गानिधर कला सहली निम्न में से किस यूरोपी देश की कला से प्रभावित थी, ओप्षन है, इटली, बेल्जियम, हंगरी, यूनान, इंपोर्टेंट प्रस्ट है देखे दोस्तों गांधार कला सैली यूनानी सैली से काफी प्रभावित थी इसलिए चौथा आप्षन राइट है यूनान चली आगे बढ़ते हैं निम्न में से किस भारती राज जी की सीमाएं उत्तर दक्षिड और पस्चिम में बंगला देश की सीमाओं को एसपर्स करती है इसलिए तीसरा आप्षन राइट है त्रिपुरा चली आगे बढ़ते हैं अफगानिस्तान सार्क में किस वर्ष सामिल हुआ था आप्षन है 2007-2008-2005-2006 इसलिए पहला आप्षन राइट है आगे बढ़ते हैं भांड पाथिर रंगमंच मुख्य रूप से भारत के निम्न में से किस राज या केंदर सासित प्रदेश की परंपरा है आप्षन है दादरा और नगर हवेली गोवा जम्मू और कस्मीर केरल most important प्रस्ण है देखे दोस्तों भांड पाथिर कस्मीर का सदियो पुराना पारंपरिक लोकरंगमंच है यहां तोर पर खुले अस्थानों में आयोजित किया जाता है यहां पर दोस्तों तीसरा आप्षन जम्मू और कस्मीर राइट है चलिया आगे बढ़ते हैं निम्न में से कौन सा बंगला देश का एक बंदरगा है ओप्षन है चटगाओं फरीदपूर राजसाही धाका देखे दोस्तों यहां पर आपका राइट असुर है पहला आप्षन चटगाओं चटगाओं बंगला देश के दच्छिड पूर्वी तट परिस्थित एक बड़ा बंगाल की खाड़ी का सबसे ब्यस्त अंतरराश्ची बंदरगाह और दच्छिड एसिया का तीसरा सबसे ब्यस्त बंदरगाह है इसे आप लोग याद रखिएगा अगला प्रस्थन है निम्न में से किसे भारत रत्न नहीं मिला है आप्षन है खान अब्दुल गफार खान म मदर टेरेसा नेलसन मंदेला बल्देव सिंग मोस्ट इंपोर्टेंट प्रस्थन है देखे दोस्तों यहाँ पर आपका राइट एसर है चौथा आपसन बल्देव सिंग भारत के पहले रच्छा मंतरी बल्देव सिंग को भारत रत्न नहीं मिला है चौथा आपसन राइट ह यहाँ पर दोस्तों खान अद्दुल, गफार खान, मदर टेरेसा, निलसन मंडेला इन सभी को भारत रत्न दिया गया है चलिए आगे बढ़ते हैं सभी प्रस्णा आप लोग ध्यान से देखते हैं चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए चलिए आगे बढ़ते हैं 36 गढ़ में किस वाटर फाल को भारत के नियागरा फाल्स के रूप में भी जानते हैं चौथा आप्सन राइट है आगे बढ़ते हैं भारत के समिधान के किस अनुच्छेद के तहत संसद के सदन की बैठक सुरू करने के लिए गढ़पूर्ती की संख्या सदन की कुल सदस संख्या का दसवा हिस्सा होती है आप्सन है अनुच्छेद 101, अनुच्छेद 100, अनुच्छेद 102, अनुच्छेद 103 इंपोर्टेन प्रस्ट है देखे दोस्तों भारत के समिधान के अनुच्छेद 103 के तहत संसद के सदन की बैठक सुरू करने के लिए गढ़पूर्ती की संख्या सदन की कुल सदस संख्या क दस्वा हिस्सा हुती है, दूसरा आप्षन राइट है, आगे बढ़ते हैं, दा ओडे सिटी आप होप पुस्तक किस ने लिखी है, आप्षन है, विल क्लिंटन, जार्ज बुस, बराक उबामा, बिल गेट्स, इम्पोर्टेन प्रस्थन है, देखे दोस्तों, दा ओडे सिटी आप होप नामक पुस्तक बराक उबामा ने लिखी है तीसरा आप्शन राइट है बराक उबामा ने 2009 से 2017 तक संगत राज अमेरिका के चववलिश्यमे राश्टुपत की रूप में कारे किया था इसे भी आप लोग याद रखिएगा निरित्य रूप डांडिया का किस से सम्म है औप्स्न है गड़ेश चतुर्थी नाऊरात्री ओडम विहू इमपोर्टेंट प्रस्ण है देखे दोस्तों डांडिया को डांडिया रास के रूप में भी जाना जाता है यह एक निरत्य रूप है जो नाऊरात्री के समय कुझरात में किया जाता है इसलिए दूसरा आप लिखित खेलों में से कौन सा खेल देउधर ट्राफी से संबंधित है। आप्शन है गोल्प, हांकी, क्रिकेट, फुटबाल। इम्पोर्टेंट प्रस्ण है, देखे दोस्तों, यहां पर आपका राइट एसुर है, तीसरा आप्शन क्रिकेट। देवधर ट्राफी का संबंध क्रिकेट से है, तीसरा आप्षन राइट है, चली आगे बढ़ते हैं, सभी प्रसन आप लोग ध्यान से देखते हुए चलीए, ये सभी प्रसन काफी जादा इंपोर्टेंट है, निमने लिखित में से हिंदुस्तानी सास्त्री संगीत का प्रसि प्रसिद घरानों की बात करें, तो आगरा घराना, गौलियर, पटियाला, किराना, इंदोर, मेवाती, सहस्वान, भेडी बाजार और जैपूर, ये सभी दोस्तों हिंदुस्तानी सास्त्री संगीत के कुछ प्रसिद घराने हैं, यहाँ पर दोस्तों रजवारी घराना ये ह रिकार्ड कितने दिन बिताये थे, आप्शन है 150, 175, 95, 200, इंपोर्टेंट प्रस्न है, देखे दोस्तों भारती मूल की सुप्रसिद अंतरिक्ष यात्री सुनीता बिलियम्स ने अंतरिक्ष में रिकार्ड 155 दिन बिताये थे, तीसरा आप्शन राइट है, चलिए आगे पेड़ों को कटने से बचाने के लिए वन रोपर से, देखे दोस्तों चिपको आंदोलन पेड़ों को कटने से बचाने के लिए चलाये गए आंदोलन से संबंधित है, इसलिए तीसरा आप्शन राइट है, आगे बढ़ते हैं, भूमी छेत्रफल के हिसाब से दुनिया का स सबसे बड़ा देश कौन सा है ऑप्षन है अर्जेंटीना आस्टेलिया ब्राजील इंडिया देखे दोस्तों छेत्रफल की दृष्टी से दुनिया का सात्वा सबसे बड़ा देश इंडिया है इसलिए चौथा आप्षन राइट है और जनसंख्या में दोस्तों इंडिया का दूसरा अस्थान है इसे भी आप लोग याद रखिएगा आस की दिसा क्या है ऑप्षन है एक नेविगेशन वेबसाइट भारती रेल्वे की वेबसाइट पर एक चैट बॉक्स एक वेब मैपिंग सेवा जो यातायात की रियल टाइम इस्थिती उपलब्ध कराती है इंप पाकिस्तान, सिंगापूर, सिलंका, भूटान, पाकिस्तान, सिलंका, नेपाल, बंगलादेश, पाकिस्तान, आस्टेलिया, रूस, पाकिस्तान, नेपाल, इंडोनेसिया इंपोर्टिन प्रस्न है देखे दोस्तों यहाँ पर आपका राइट है दूसरा अप्षन पाकिस्ता सीमा पर पार गमन बिंदू नहीं है option है गंडा सिंग वाला वागा अटारी सीकर important प्रश्ण है देखे दोस्तों भारत और पाकिस्तान सीमा पर पार गमन बिंदू कुल 5 है कौन-कौन वागा है दूसरा है मुनाबाव तीसरा है हुसेनी वाला चौथा है गंडा सिंग वाला और पाचवा है अटारी ये कुल 5 पार गमन बिंदू है भारत पाकिस्तान सीमा पर यहाँ पर दोस्तों सीकर जो है ये भारत पाकिस्तान सीमा पर पार गमन बिंदू नहीं है इसलिए चौथा आप्शन राइट है आगे बढ़ते हैं सचिन तेंदूलकर ने अपना सववा सतक किस स्टेडियम में बनाया था इंपोर्टेंट प्रस्ण है आप्शन है सेरे बांगला क्रिकेट स्टेडियम वानखेडे स्टेडियम इडन गार्डन लार्स क्रिकेट मैदान देखे दोस्तों सचिन तेंदूलकर ने अपना सववा सतक सेरे बांगला क्रिकेट स्टेडियम में बनाया था पहला अप्सन राइट है देखे दोस्तों सचिन तेंदूलकर को आम तोर पर लिटिल मास्टर या मास्टर ब्लास्टर के रूप में जाना जाता है और अक्सर भारती क्रिकेट प्रेमियो द्वारा इन्हें क्रिकेट का भगवान कहा जाता है ध्यान रखियेगा 2012 में या धाका के सेर बांगला नेशनल स्टेडियम में सव अंतर राष्टी सतक बनाने वाले पहले खिलाडी बन गए यहाँ पर दोस्तों पहला अप्सन राइट है अगला प्रस्न है नुमालीगड रीफाइनरी लिमिटेड में मुख हिस्सेदारी किसके पास है अप्सन है हिंदूस्तान पेट्रोलियम चन्नाई पेट्रोलियम भारत पेट्रोलियम रिलाइंस पेट्रो केमिकल्स इंपोर्टेन प्रस्न है देखे दोस्तों यहाँ पर आपका राइट एसर है तीसरा अप्सन भारत पेट्रोलियम देखे दोस्तों नुमालीगड रीफाइनरी असम के मोरंगी गोल अगार जिले में इस्तित है या भारत पेट्रोलियम आयल इंडिया और असम सरकार का एक संयुक्त उद्दम है यहाँ पर दोस्तों तीसरा आपशन भारत पेट्रोलियम राइट है आगे बढ़ते हैं सोतंत्र भारत का पहला व्यक्तिगत ओलंपिक पदक बिजेता खिलारी था आपशन है केडी जाधाओ, नारमन, प्रिचर्ड, कडम मले सुरी, लिएंडर पेस इंपोर्टेन प्रिस्ट है देखे दोस्तों यहाँ पर आपका राइट सुर है पहला आपशन केडी जाधाओ, केडी जाधाओ एक भारती एथलीट थे जिन्होंने 1952 में हेल सिंकी में ग् देखे दोस्तों यहाँ पर आपका राइट सुर है पहला आपशन यहूदी जिसे कोट्यल, पस्चिम दीवार या सोलोमन की दीवार के रूप में भी जाना जाता है यह दोस्तों यहूदियों से सम्बंधित है पहला आपशन राइट है आगे बढ़ते हैं पेरियार वन जी किस राज्य में इस सित है उत्तर प्रदेश केरल मध्य प्रदेश महारास्ट मोस्ट इंपोर्टेंट प्रशन है देखे दोस्तों यहाँ पर आपका राइट है आगे बढ़ते हैं गोदान के लेखक कौन है आप्शन है स्री लाल सुक्ल मनमोहन स्याम जोसी हरिवन सराय बच और आपका राइट है गोदान के लेखक मुनसी प्रेम जोस्तों है चौथा आप्शन राइट है आगे बढ़ते हैं पैठनी महारास्ट की कौन सी एक सैली है और आप्शन है नित्व क्रिसी कपड़ा बुनाई सास्त्री संगीत इंप्रटेंट प्रशन है देखे दोस्तों पैठनी महाराष्च की कपड़ा बुनाई की एक सहली है तीसरा अप्सन राइठ है पैठनी की बात करते हैं तो पैठनी दोस्तों एक किसम की साड़ी है जिसका नाम महाराष्च लाज जी के औरंगाबाद में पैठान सहर के नाम पर रखा गया है जहाँ पर साड़ी पहले हाथ से बनाई जाती थी तो यहाँ पर दोस्तो तीसरा option राइट है इस प्रकार से दोस्तो आज की यह क्लास यही पर समाप्त होती है यह क्लास आपको कैसा लगा आप लोग जरूर बताईए अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों में सेयर करिए और कमेंट में लिखकर जरूर बताईए इस क्लास की PDF प्राप्त करना साथ है या पेट एक्जाम के संपूर क्लास की PDF और Notes प्राप्त करना साथ है तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेली ग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा वहाँ से आप लोग टेली ग्राम चैनल जॉइन कर लिजिए टेली ग्राम चैनल जॉइन करने के बाद पेट एक्जाम के संपूर क्लास की PDF और notes बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा तो अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही अब आपको नेश क्लास मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद